नमस्कार दोस्तों, करियर विद Ashutosh चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों एक बहुत ही बड़ी न्यूज लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूं और वो न्यूज है, जैसा कि आपको दिख रहा है, चीन ने चल दी फिर से चाल, LAC पर बनाया विशाल बुनियादी ढांचा। अब ये न्यूज दोस्तों हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? क्यों? क्योंकि आप सभी लोग जो लोग केवल जानकारी के लिए वीडियो देख रहे हैं वो भी सब्सक्राइब करें, और जो लोग UPSC या स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं उसको जरूर सब्सक्राइब करना है। क्यों? क्योंकि ऐसे करंट के इश्यूज लेकर हम लोग प्रतिदिन आपके समक्ष आ रहे हैं। और यह न्यूज हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट क्यों है? क्यों? क्योंकि अगर आपने सिलेबस देखा होगा सिविल सर्विसेज का, तो सबसे पहले दोस्तों UPSC के छात्रों के लिए और स्टेट पीसीएस में यूपी पीसीएस के छात्रों के लिए GS paper two, GS paper two में दोस्तों ये आपका आईआर के टॉपिक के लिए इंपॉर्टेंट है, प्लस आपके लिए निबंध के दृष्टिकोण के लिए भी इंपॉर्टेंट है। ध्यान रखिएगा, भारत चीन संबंध निबंध के तौर पर भी ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश है, अपील है और आपके सूचना है कि जो भी छात्र ऐसे हैं जो यूपी पीसीएस 2024 की संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं, विजेता बैच हमारे एप्लीकेशन पर चल रहा है। आप सभी लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी को एक सही दिशा में करके सिलेक्शन के लिए अग्रसर हो सकते हैं। तो चल स्टार्ट करते हैं दोस्तों हम लोग। यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर भारत के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी और चीन के राष्ट्रपति जी जिनपिंग दोस्तों यहां पर मैंने दिखाया है। और यहां पर दोनों देशों का मानचित्र भी आपके सामने, दोनों देशों का फ्लैग भी आपके सामने दोस्तों दिखाया गया है। ठीक है, ये हमारा राष्ट्रीय ध्वज है और ये चीन का फ्लैग है। ठीक, चलिए अब यहां पर देखिए टाइम्स ऑफ india का ये आर्टिकल है, आपको जैसा कि दिख रहा है टाइम्स ऑफ india ने ये कवर किया है कि China continues LAC infrastructure buildup 4 years into face off shows latest satellite imagery. मतलब क्या इसका? लेटेस्ट सैटेलाइट इमेज में, लेटेस्ट सैटेलाइट इमेज में यह प्रदर्शित हुआ है कि china ने 4 वर्ष में जो लेटेस्ट फेस ऑफ हुआ था china का, india से जो फेस ऑफ हुआ था, कब फेस ऑफ हुआ था? ये बात है 2020 की, 2020 की गलवान वैली की बात है, याद करिएगा। आप सभी लोगों ने इसके बारे में सभी लोगों ने जानकारी ली होगी, इस बहुत न्यूज में था दोस्तों, चर्चा में था। और गलवान वैली में झड़प हुई थी भारत और चीन की सेना के बीच में, आप सबको याद होगा दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों 4 साल फेस ऑफ के हुए हैं और चीन ने LAC पर क्या किया है, भारी बुनियादी ढांचे का निर्माण करना शुरू कर दिया है, इनफैक्ट कर लिया है कहा जाए वो ज्यादा बेहतर रहेगा। ठीक, ऐसा लेटेस्ट सैटेलाइट इमेजरी से पता चला है। अब यहां पर देखिए, आप देख सकते हैं 4 years into the face of face to face military confrontation in eastern Ladakh which also triggered tensions all along the line of actual control.
There has been no let up in the way China continues to build border infrastructure and dual use villages, strengthen military positions and deploy additional aircrafts at its air bases facing India. मतलब भारत की सीमा पर, भारत और चीन की सीमा बेसिकली क्या है, वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहलाती है, LAC कहलाती है, ध्यान रखिएगा। उस सीमा पर दोस्तों 2020 में गलवान वैली पर झड़प हुई थी भारत और चीन की सीमा, सीमा के बीच, भारत और चीन की सीमा पर गलवान वैली में एक पॉइंट है, वहां पर भारत और चीन की सेना के बीच में क्या हुआ था, झड़प हुई थी, जिसमें कई भारतीय सैनिक शहीद भी हो गए थे और चीन की तरफ से भी काफी लोगों के हताहत होने की खबर आई थी। हालांकि चीन कभी भी इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं करता है, लेकिन चीन के सैनिक भी बहुत सारे मारे गए थे। ठीक, अब LAC पे दोस्तों फिर से इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण करना चीन ने शुरू कर दिया है और भारी निर्माण किया है। और दूसरा चीज, एयरबेस को भी वहां पर वो क्या कर रहा है, स्ट्रेंथन कर रहा है, मिलिट्री डिप्लॉयमेंट को भी वहां पर स्ट्रॉन्ग कर रहा है। ठीक, चलिए देखा जाए यहाँ पे, यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट चीज क्या है जो आपको ध्यान रखनी चाहिए। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि भारत और चीन के बीच की सीमा जो है वो 3488 किलोमीटर की LAC है। ठीक है, और india और चीन का जो बॉर्डर है वो बेसिकली आपका बॉर्डर कई स्थानों पर एक साथ मिलता है। चलिए देखा जाए कहां पे। सबसे पहले देखिए मैंने आप पर आपके सामने शो किया है, ये, ये चीन है दोस्तों, this is China, और ये आपका इधर आपका ये पूरा india है। अब ये जो रेड जोन है दोस्तों, ये रे इधर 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 और इधर, ये चार ऐसे पॉइंट हैं, या india के कह लीजिए चार स्टेट हैं जहां पर दोस्तों चीन का बॉर्डर जो है फिजिकली जो है टच होता है india से। देखिए कौन कौन से एरिया है, तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये, ये जो एरिया है दोस्तों ये क्या कहलाता है, ये लद्दाख कहलाता है, ये आपका लद्दाख कहलाता है। ठीक है, पहले जम्मू कश्मीर राज्य था, जब 2019 से पहले जब जम्मू कश्मीर राज्य हुआ करता था तो ये जम्मू कश्मीर राज्य के क्षेत्र में आता था। इसके बाद दोस्तों 2019 के बाद से ये लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के अंतर्गत आता है। इसके बाद दोस्तों यहां पर आप लोग देख सकते हैं ये जो आपका निर्माण किया गया है, ये जो क्षेत्र है आपका, ये जो क्षेत्र है ये क्या है, ये आपका सेंट्रल सेक्टर कहलाता है। ये जो लद्दाख वाला एरिया है ये वेस्टर्न सेक्टर कहलाता है। इसके बाद दोस्तों सेंट्रल सेक्टर, चीन और भारत की सीमा को तीन सेक्टर में डिवाइड किया गया। वेस्टर्न सेक्टर में जिसमें लद्दाख का क्षेत्र है, सेंट्रल सेक्टर जिसमें हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड का क्षेत्र है, और ईस्टर्न सेक्टर जिसमें आपका दोस्तों अरुणाचल प्रदेश का क्षेत्र आता है। ये तीन सेक्टर में भारत और चीन की सीमा को विभाजित किया गया है, ध्यान रखिएगा। और ये जो सीमा है ये बेसिकली दोस्तों ये नेचुरल है। नेचुरल क्यों कह रहा हूं? नेचुरल इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कोई भी सीमा समझौता भारत और चीन के बीच में नहीं हुआ है, ये बात आपको ध्यान रखना है। चीन कभी भी किसी भी देश के साथ जिससे उसका बॉर्डर कंफ्लिक्ट है, उसने आज तक किसी देश के साथ सीमा समझौता नहीं किया है। क्यों? क्योंकि चीन हमेशा जो है ज्यादा से ज्यादा क्षेत्र जो है उसको कब्जा करने की नीति रखता है और हमेशा उसने विस्तारवादी नीति रखी है, इसलिए चीन को हम लोग चाइनीज ड्रैगन कहते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आ सकता है। क्लियर?
तो वेस्टर्न सेक्टर लद्दाख वाला क्षेत्र, यहां पर हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड का सेंट्रल सेक्टर, और यहां पर दोस्तों अरुणाचल प्रदेश, और ये आप लोग देख रहे होंगे ये तवांग है, जहां पर चीन कहता है कि ये हमारा क्षेत्र है, यहां पर ये पहले से सांस्कृतिक रूप से हमारा है। सांस्कृतिक रूप से जन्म जो है चीन का वो भारत के बौद्ध धर्म से हुआ। आखिर बेसिकली अगर देखा जाए तो बौद्ध धर्म वहां पर सबसे ज्यादा मान्य है, और बौद्ध धर्म का ओरिजिन बेसिकली कहां से होता है तो वो भारत से होता है। अब आप समझिए जो चीन का क्लेम जो है कितना ज्यादा फॉल्सी है, ये आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक, क्लियर। चलिए, तो ये बॉर्डर आप लोग को समझ में आ गया और ये दोस्तों आपके दिमाग में एकदम स्पष्ट रूप से बैठा होना चाहिए। क्लियर। चलिए, अब यहां तक हम लोगों ने देख लिया। अब दोस्तों यहां पर देखिए 2020 में क्या हुआ था, चार साल पहले, तो आपको रिमाइंड करा देता हूं। 2020 में क्या हुआ था, गलवान घाटी में हिंसक झड़प हुई थी। 2017 में पहले डोकलाम विवाद हुआ, जहां पर तिहत्तर दिनों का क्या रहा, टेंशन रहा सीमा पर। तिहत्तर दिनों के तनाव को समझते हुए भारत में लद्दाख सीमा पर एयरफोर्स की सुविधा का इजाफा किया गया। सबसे पहले 2017 में जब डोकलाम विवाद हुआ था तो उसमें तिहत्तर दिनों तक फेस ऑफ चला था इंडिया चाइना के बीच में। उसके मद्देनजर भारत ने क्या किया, लद्दाख क्षेत्र में एयरफोर्स में एयरफोर्स की सुविधा का इजाफा किया। सबसे पहले दोस्तों भारत ने क्या किया, इसको खतरे की घंटी मानते हुए काम करना शुरू कर दिया और LAC की ऊंचाई वाले विवादित क्षेत्रों में रोड और एयर कनेक्टिविटी के मामले में चीन के समान भारत भी अवसंरचना विकास को तीव्र करने पर अग्रसर हुआ। भारत ने भी क्या करना शुरू किया कि जैसे चाइना क्या कर रहा, बॉर्डर के अलोंग जो है डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर का कर रहा था, वैसे ही भारत ने भी रोड कनेक्टिविटी और एयर कनेक्टिविटी के मामले में चीन के समान अवसंरचना विकास तीव्र कर दिया। अब यही दोस्तों क्या हुआ, यही चीन को पसंद नहीं आ रहा था। क्यों? क्योंकि चीन क्या है, इस पर अपना अधिकार मांगता है कि भारत अगर ऐसा करे तो वो ठीक नहीं है और चीन कर रहा है तो वो उचित है। ये जो दोहरी नीति है, जो डुअल स्टैंडर्ड है, ये चीन ही दिखा सकता है। क्लियर? अब यहां पर आप देखिए, यहां पर दोस्तों जो रोड कनेक्टिविटी का निर्माण किया गया उसमें भारत ने क्या किया दोस्तों, यहां पर दौलत बेग ओल्डी रोड का निर्माण किया। मैं उस रोड के बारे में भी आपको बता देता हूं। इस निर्माण में ध्यान दीजिएगा, दो सौ पचपन किलोमीटर लंबे दारबुर श्योक दौलत बेग ओल्डी रोड का भारत ने निर्माण किया। ये मेन रोड है दोस्तों जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और जो आज भी दोस्तों हम लोग डिस्कस करेंगे। यही मूलतः कारण है कि चीन ने क्या किया, अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर के अलोंग जो है बॉर्डर को और ज्यादा क्या किया है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना शुरू कर दिया बॉर्डर पर। ठीक, तो 255 किलोमीटर लंबी भारत ने दारबुर श्योक दौलत बेग ओल्डी रोड और सैंतीस पुलों का निर्माण किया। अब आप समझिए, भारत को चीन जो है उन्नीस सौ बासठ वाला जी भारत समझ रहा था, लेकिन भारत अब उन्नीस सौ बासठ वाला नहीं है और 2020 की झड़प में उसको स्पष्ट रूप से समझ में ये चीज आ गई। ठीक है, और केवल चीन को ही नहीं दोस्तों, विश्व की हर एक शक्ति को यह बात समझ लेना चाहिए कि अब भारत उन्नीस सौ बासठ वाला भारत नहीं है, किसी के सामने दबने वाला नहीं है और विश्व की सबसे बड़ी जनसंख्या है, हमारे पास विश्व की सबसे युवा जनसंख्या है, विश्व की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी हम बनने वाले हैं और प्राचीन काल से ही पूरे विश्व को मार्ग दिखाई है, हमने राह दिखाई है, पूरे विश्व का मार्गदर्शन किया है। तो भारत को कोई भी कमजोर आंकने के लिए कोशिश ना करे और जो न्यूक्लियर वेपन्स हमने डेवलप किए हैं वो दिखाने के लिए नहीं है, केवल खिलौने नहीं है। अगर जरूरत पड़ेगी तो हम उनका उपयोग भी करेंगे और अपने बॉर्डर की रक्षा करेंगे। ठीक, ये चीन और पाकिस्तान दोनों को बहुत अच्छे से पता है और विश्व की सभी शक्तियों को बहुत अच्छे से पता हो गया। क्लियर? इस निर्माण को चीन ने क्या किया? चीन ने कहा कि भारत पर सीमा उल्लंघन है, भारत ने सीमा का उल्लंघन किया है। चीन ने इस निर्माण को भारत पर सीमा उल्लंघन का आरोप लगाकर बता दिया। ठीक है, जबकि कोई ऐसा उल्लंघन नहीं किया भारत ने। भारत ने क्या किया? अपने आप को मजबूत किया बॉर्डर पर। जब चीन कर रहा है तो स्वाभाविक सी बात है हमारा करना जरूरी है। क्लियर? इसके उपरांत पूर्वी लद्दाख सीमा पर तनाव को देखते हुए जून 2020 तक चीन और भारत के 50,000 से ज्यादा सैनिक भारी हथियारों के साथ तैनात हो गए। चीन और भारत के 50,000 से ज्यादा सैनिक बॉर्डर पर लद्दाख जो रीजन है, जो वेस्टर्न सेक्टर जो मैंने आपको दिखाया, ये जो बॉर्डर है दोस्तों, यहां पर 50,000 से ज्यादा सैनिक आपके जमा हो गए। क्लियर? तैनात हो गए। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहां पर देखिए ये क्या है, ये दौलत बेग ओल्डी रोड दोस्तों मैंने आपको दिखाया। यहां पे आप देख सकते हैं ये दारबुर है, ये श्योक है, ये दौलत बेग ओल्डी रोड है। इस तरीके से ये आपको यहां पर दिख रही है, जो जिसका निर्माण किसने किया है? भारत ने किया। 255 किलोमीटर लंबी रोड है। ऐतिहासिक काम दोस्तों हुआ है, आप समझिए। ये काम दोस्तों बहुत पहले होना चाहिए था, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, लेकिन ये काम हुआ और चीन को समझ में आ गया कि भारत अब वो भारत नहीं है जिसको हम हल्के में ले सकते हैं। ठीक, तो ये रोड मैं आपको दिखाना चाह रहा था, ये आप दारबुर श्योक दौलत बेग ओल्डी रोड, ये मैंने आपके सामने प्रदर्शित कर दी और ये आपको समझ में आ रहा होगा। क्लियर? चलिए अब दोस्तों यहां पर देखिए, ये जो पोर्शन है ये आपका लद्दाख है, ये आपका लद्दाख है, ये भारत वाला पोर्शन है, india है ये। यहां पर आपके देखिए यहां पर भी शो किया है india. और ये पोर्शन जो है अक्साई चीन है। अब ये अक्साई चीन का जो क्षेत्र है ये पहले चीन के पास नहीं था। ये क्षेत्र जो है उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में दोस्तों चीन ने क्या किया, इस पर कब्जा किया है दोस्तों गलत तरीके से। ये बात ध्यान रखिएगा, ये पूरा का पूरा क्षेत्र जो है वो क्या है, ये भारत का है। क्लियर? एकदम क्लियरली अपने दिमाग में बैठा लीजिए। ठीक, अब कश्मीर की बात करें दोस्तों तो याद रखिएगा इस तरीके का, का दोस्तों क्या है, इस तरीके का आपका मानचित्र बनता है, मैप बनता है। तो ये जो रीजन है दोस्तों, ये देखिए ये आपका पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है और ये दोस्तों क्या है, ये आपका अक्साई चीन है, ध्यान रखिएगा। तो ये जो पोर्शन है ये आपका 20% एरिया जो है दोस्तों, ये आपका 20% एरिया क्षेत्र, 20% भौगोलिक क्षेत्र पर चीन का कब्जा है। अक्साई चीन के नाम से क्षेत्र आज की डेट में कहलाता है, लेकिन यह पूरा का पूरा क्षेत्र जो है भारत का है और गलत तरीके से चीन ने भारत पर इसे कब्जा किया। क्लियर? इस बात को सब लोग अपने दिमाग में बैठा लीजिए। दौलत बेग, दौलत बेग ओल्डी रोड भी आप लोग अपने दिमाग में स्पष्ट रूप से बैठा लीजिए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों हम लोग। यहां पर देखिए हुआ क्या, यहां पर वार्ताओं द्वारा समस्या का समाधान तलाशा ही जा रहा था कि 15 से 16 जून 2020 के बीच गलवान घाटी में हिंसक झड़प हो गई। वार्ताएं हो ही रही थी कि 15 से 16 जून के बीच में गलवान घाटी में हिंसक झड़प हो गई 2020 में, और 20 भारतीय सैनिकों के शहीद होने की खबर दोस्तों मिलती है। आप पूरा देश जो है इससे स्तब्ध रह गया। लेकिन china के विरोध, china के विरुद्ध जो है सब प्रत्येक भारतीय का खून तो उबल रहा ही था। और यहां पर इसके बाद मुंहतोड़ जवाब चीन को भी मिला और 40 चीनी सैनिकों के मारे जाने की खबर मीडिया सूत्रों से की गई, लेकिन चीन ने इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की। मतलब तुम एक मारोगे तो हम 10 मारेंगे, इस फिलॉसफी को भारत ने अपनाया और मुंहतोड़ जवाब दिया। हमारे 20 भले ही शहीद हुए लेकिन 40 से अधिक चीनी सैनिक मारे गए, क्योंकि चीन कभी भी इसकी पुष्टि नहीं करता और आधिकारिक पुष्टि उसने की नहीं, लेकिन उससे ज्यादा दोस्तों उसको लॉस हुआ, नुकसान हुआ और चीन को यह समझ में आ गया कि ये भारत वो भारत नहीं है जो हम उन्नीस सौ बासठ में भारत को समझते थे। क्लियर? अच्छा, तो ये रहा दोस्तों आपका 2020 का जो कंफ्रंटेशन था वो मैंने आपको बताया। अब देखिए 2020 से ही चीन ने एक साथ LAC पर पैंगोंग त्सो झील, गलवान घाटी, नाथुला और हॉट स्प्रिंग फिंगर लेक क्षेत्र में आक्रामक रुख आपका प्रकट किया। 2020 से ही, ये 4 साल पहले की बात है। आप देखिए ये सब क्षेत्र मैंने आपके लिए प्रदर्शित किए हैं, आप देख सकते हैं यहां पर <coughs> यहां पर आप लोग देखिए ये गलवान वैली का पॉइंट नंबर क्या है, पेट्रोलिंग पॉइंट नंबर 14 है। यहां पर दोस्तों जहां पर भारत और चीन के सैनिकों के बीच में झड़प हुई। इसके बाद ये आपका दोस्तों देखिए ये आपका हॉट स्प्रिंग क्षेत्र है, ये आपका गोगरा क्षेत्र है। इसके बाद दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आप सब लोग देख सकते हैं ये आपका पैंगोंग त्सो लेक का नॉर्थ बैंक है और ये आपका साउथ बैंक है पैंगोंग त्सो लेक का। तो ये बात आप लोग को दिमाग में एकदम स्पष्ट रूप से बस जानी चाहिए कि यही चार पॉइंट हैं जो बार-बार आपके पिक्चर में आते हैं LAC के अकॉर्डिंग। और ये दोस्तों क्या है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो आपको यहां पर ऐसे दिख रही है। समझ में आ गई बात, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, फटाफट से बताइएगा। ठीक ठीक। तो यहां पर दोस्तों लगातार इन पॉइंट्स पे चीन ने क्या किया है, LAC के इन क्षेत्रों पर आक्रामक रुख आपका प्रकट किया है, जो मैंने यहां पर आपको मैप के माध्यम से दिखा भी दिया। समझ में आ गई बात? ठीक है, चलिए इसके बाद दोस्तों यहां पर फिर से देखिए, यही वो रोड है दौलत बेग ओल्डी रोड जो मैंने आपको यहां पर दिखाई। अब तो क्लियर हो गया। अब आज के न्यूज पे आ जाते हैं, अब आज के न्यूज पे आ जाते हैं। यहां पर देखिए चीन ने किया क्या है। अब चीन ने दोस्तों गलवान घाटी के फेस, गलवान घाटी के फेस ऑफ से उसको ये समझ में आ गया कि अब जो है राहें आसान नहीं है। अगर भारत से क्या करना है, भारत से हमें टक्कर लेने के लिए एक मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर की आवश्यकता है। तो चीन ने क्या किया, यहां पर, यहां पर आप सभी लोग ध्यान दीजिए, यहां पर दोस्तों ये आपका क्या है, समजंगलिंग, समजंगलिंग से लेकर यहां पर आप देख सकते हैं ये श्योक रिवर है। आप देखिए यहां पे सभी लोग, this is Shyok river, ठीक है। और ये दोस्तों क्या है, ये गलवान रिवर। यहां से लेकर गलवान घाटी के होते हुए ये 15 किलोमीटर लंबा इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट किया है। 15 किलोमीटर का डिस्टेंस जो था उसका, उसने क्या किया है, उस डिस्टेंस को दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण करके मतलब कम कर लिया है अपने लिए। 15 किलोमीटर दोस्तों उसने डेवलपमेंट यहां पर करके अपने लिए राहें आसान कर लिए, मतलब उसके सैनिक यहां पर जल्दी पहुंच जाएंगे दोस्तों, इतना आपको समझ में आना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, गलवान घाटी में 15 किलोमीटर लंबा दोस्तों यहां पर उसने क्या किया है, आधारभूत सुविधा या इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट किया। समझ में आ गई बात, ठीक। आप यहां पर दोस्तों आपको सबको पता है ये आपका दौलत बेग ओल्डी रोड मैं आपको दिखा चुका हूं। यहाँ ये india ने 2020 में जब फेस ऑफ हुआ था तो उससे पहले बना लिया था, क्लियर। अब india क्या कर रहा है, जब चीन, चीन क्या कर रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट कर रहा है, तो india भी ताबड़तोड़ कर रहा है डेवलपमेंट, ठीक है, क्योंकि चीन को, चीन एक ऐसा देश है जो किसी का सगा नहीं है, ये भारत बहुत अच्छी तरीके से जानता है, ठीक। ये पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया और यही मैं आपको समझाना चाह रहा था। इसके अलावा वो क्या कर रहा है, इसके अलावा वो पैंगोंग सो क्षेत्र में और हॉट स्प्रिंग गोगरा क्षेत्र में भी क्या कर रहा है, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट कर रहा है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। यहां पर आप लोग देख सकते हैं, यहां पर फिर से ये मैप देखिए मैंने आपके सामने शो किया है, आप लोग देख सकते हैं। और इस मैप में दोस्तों आपको एक चीज तो जरूर दिख रही होगी, क्या दिख रही है चीज, एक चीज ये लद्दाख का रीजन है, आप सभी लोग देखिए, ठीक है। और ये आपका पैंगोंग सो है, ये है आपकी Galwan river, this is Galwan river, आप देख सकते हैं। और यहां दोस्तों क्या है, ये आपकी श्योक नदी है, ठीक। और ये दोस्तों आपको मैंने इसलिए दिखा दिया क्योंकि आपके दिमाग में स्पष्ट रूप से पता होना चाहिए, ठीक।
अब यहां पर देखिए दोस्तों, यहां पर आप सबको पता होना चाहिए, ये पॉइंट जो है मैं आपको दिखाना चाह रहा था। यहां पर गलवान घाटी, ये तो आपने देख लिया, ठीक है। इसके बाद दोस्तों ये जो रीजन है ये आपका पैंगोंग सो का उत्तरी क्षेत्र है, नॉर्थ बैंक है, उत्तरी सिरा है, और ये दक्षिणी क्षेत्र है। अब यहां पर जब 2020 में झड़प हुआ दोस्तों भारत और चीन के बीच में, तो चीन ने क्या किया, पैंगोंग से लेक को ऊपर से दोस्तों क्या किया, ऊपर से यहां पे अपने काफी सारे ट्रूप्स जो है जमा कर दिए। लेकिन उसके प्रत्युत्तर में दोस्तों भारत ने क्या किया, दक्षिणी बैंक, दक्षिणी बैंक को दोस्तों क्या किया, पूरे भारतीय सैनिकों ने पूरी रणनीतिक रूप से दिमाग लगाते हुए बहुत बढ़िया तरीके से यहां पर अपना क्या किया, पूरा का पूरा ट्रूप्स मूवमेंट जो है वो स्ट्रेंथन कर दिया। और चीन को समझ में आ गया कि भारत जो है पूरी तैयारी के साथ दोस्तों आया है और उसको यहां से वापस अपनी सेना को वापस लेना पड़ा। ठीक, ध्यान रखिएगा। और ये क्या है दोस्तों, ये जो क्षेत्र है जो दक्षिणी सिरा है पैंगोंग सो लेक का, इसमें दोस्तों कैलाश रेंज का क्षेत्र भी आता है, जो कि क्या है, जो रणनीतिक रूप से बहुत ही ज्यादा अहम और महत्वपूर्ण है। क्लियर, समझ में आ गई बात दोस्तों? तो खेल याद ध्यान रखिएगा, ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, क्लियर है दोस्तों? ये आप लोग देख सकते हैं चाइनीज क्लेम लाइन। ठीक, क्लियर। चलिए, समझ में आ गई बात सबको। अब आगे बढ़ जाते हैं, यहां पर सबको समझ में आ गया। अब बॉर्डर का जो डेवलपमेंट चीन कर रहा है वो मैंने आपको बता दिया कि वो करना क्या चाहता है। वो करना ये चाहता है कि दोनों ही क्षेत्र LAC पर उसने क्या किया है, पहली चीज तो गलवान घाटी की झड़प हुई थी 2020 में, उसको उसने क्या किया, उसको रिमाइंड करते उसने जो हैवी डेवलपमेंट किया इंफ्रास्ट्रक्चर का, और 15 किलोमीटर का लंबा जो है उसने क्या किया, इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट किया, पहली चीज उस क्षेत्र में। दूसरा दोस्तों आपका पैंगोंग सो क्षेत्र में इस बार उसने क्या किया, यहां पर आप लोग देखिए, इस बार उसने क्या किया, इस बार उसने सब केवल उत्तरी में ही नहीं दक्षिणी क्षेत्र में यहां पर दोनों तरफ से क्या किया है, इंफ्रास्ट्रक्चर का मूवमेंट इजीली हो सके, इसलिए उसने इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट, आधारभूत सुविधाओं का डेवलपमेंट किया। इसके बाद दोस्तों ये जो गोगरा हॉट स्प्रिंग का क्षेत्र है, यहां पर भी उसने क्या किया है, आधारभूत सुविधाओं का, इंफ्रास्ट्रक्चर सुविधाओं में इजाफा किया है। मतलब लद्दाख के क्षेत्र के, मतलब वेस्टर्न सेक्टर का जो ये बॉर्डर है india और china के बीच का, लगभग हर पॉइंट पर चीन ने किया है, चाहे वो गलवान घाटी हो, चाहे हॉट स्प्रिंग क्षेत्र हो, चाहे वो पैंगोंग सो का रीजन हो, हर जगह उसने क्या किया है, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर में इजाफा किया है। अब भारत को क्या करना चाहिए, भारत के लिए क्या चुनौती है दोस्तों, भारत की रणनीति क्या होना चाहिए? तो भारत की रणनीति ये होनी चाहिए कि देखिए चीन जो है कभी भी किसी का सगा नहीं है, और चीन ने हमें पंचशील सिद्धांत हम लोगों ने साइन किया था, याद करिएगा, भारत और चीन के बीच में हिंदी चीनी भाई भाई का नारा दिया गया था पंडित नेहरू के द्वारा। उसके बाद भी चीन ने क्या किया, हमारे साथ विश्वासघात किया था। तो उसको हमें भूलना नहीं चाहिए और चीन के ऊपर कभी भी विश्वास नहीं करना चाहिए। भले ही हमारे सबसे बड़े व्यापारिक साझेदारों में से एक चीन हो, लेकिन चीन कभी भी नहीं चाहता कि भारत जो है मजबूत हो, चाहे आर्थिक रूप से, चाहे रणनीतिक रूप से और चाहे सैन्य सैन्य शक्ति के रूप में उभरे। और इसीलिए दोस्तों याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की सिक्योरिटी काउंसिल में दोस्तों चीन हमेशा से भारत की स्थायी सदस्यता का विरोध करता रहा है दोस्तों, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि शक्ति अगर भारत को मिल गई तो चीन को बहुत पीछे छोड़ देगा और चीन भारत का कुछ भी अहित वैसे भी नहीं कर सकता है। लेकिन तब वैश्विक मंच पर भी दोस्तों जिस तरीके से चीन अपनी वीटो का दुरुपयोग करता है, वो दुरुपयोग भी वो नहीं कर पाएगा, क्योंकि अगर चीन करेगा तो हम भी फिर चीन के लिए ये काम कर सकते हैं, ठीक। तो वीटो पावर इसलिए हमें जरूरी है दोस्तों। कल मैंने आपको वीटो पावर का एक वीडियो बनाया था, क्या से स्थायी सदस्यता भारत को मिलेगी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, जरूर देखिए आप लोग, देखिएगा। और वो जरूरी इसलिए है क्योंकि वो आपके जीएस पेपर टू निबंध के लिए और जानकारी के लिए सबके लिए इंपॉर्टेंट है। और वीटो पावर हमें इसलिए चाहिए, क्यों? क्योंकि विश्व की सबसे बड़ी इकॉनमी, विश्व तीसरी सबसे बड़ी इकॉनमी हम बनने वाले हैं, विश्व की सबसे बड़ी जनसंख्या हम हैं, और अंतर्राष्ट्रीय शांति अभियानों में लगभग सबसे बड़ा योगदान दोस्तों भारत ने ही दिया है। और विश्व विश्व शांति का पाठ, वसुधैव कुटुंबकम का पाठ भारत ने ही पूरे विश्व को पढ़ाया है। और आज से ही नहीं दोस्तों, प्राचीन काल से विश्व को मार्ग दिखाता रहा है, मार्गदर्शन करता रहा है भारत पूरे विश्व का। तो ये बात ध्यान रखना है। और भारत को भी इन क्षेत्रों पर अपना काम भारत लगातार कर रहा है और भारत को कोई चीज बताने की जरूरत नहीं है, भारत को कोई चीज दिखाने की जरूरत नहीं है। जैसे चीन कर रहा है, भारत को क्या करना है, तब ताबड़तोड़ अपना जो है तैयारी रखनी चाहिए। और हमने वो बात ध्यान रखिएगा, हमने कभी भी पहली बार युद्ध की घोषणा नहीं की है या किसी के ऊपर आक्रमण नहीं किया है, लेकिन अगर कोई हमारे साथ युद्ध करना चाहेगा या हमारे ऊपर आक्रमण करेगा तो उसका प्रत्युत्तर देने में हम सक्षम हैं। वो हम भारत, हम उन्नीस सौ बासठ का भारत नहीं है, ये बात चीन अपने दिमाग में स्पष्ट रूप से बैठा ले, ठीक है। तो आपका क्या विचार है दोस्तों, भारत को क्या करना चाहिए, इसका प्रत्युत्तर में भारत की तरफ से क्या चीजें होनी चाहिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट करके बता सकते हैं, या चीन की क्या रणनीति हो सकती है। अगला वीडियो दोस्तों मैं उसी पर लेकर आऊंगा। और ये सीरीज अगर आप लोगों को करंट इश्यूज की पसंद आ रही है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अगर आप लोगों को संपूर्ण तैयारी UPPSC की करनी है 2024 की, तो विजेता बैच का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप लोग उसे ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.